Hello everyone, good morning. तो देखिए मार्केट में प्री ओपनिंग देखने को मिल चुकी है। बैंक निफ्टी में 155 पॉइंट के आसपास गैप अप और निफ्टी में 79 पॉइंट के आसपास हमें गैप अप देखने को मिल रहा है। तो चलिए थोड़ा सा हम प्रीवियस चार्ट को एनालाइज करते हैं। अभी जहाँ तक मुझे दिख रहा है इसके अंदर, चार्ट के अंदर, कि नीचे बायर्स तो ज़रूर आए हुए हैं, ठीक है। मार्केट ने इस स्ट्रक्चर का ब्रेकआउट भी दिया हुआ है और एक बुलिश पैटर्न मार्केट ने बनाते हुए मार्केट ने अच्छी कैंडल के साथ यहाँ पर क्लोजिंग किया हुआ है, यानी डेफिनेटली नीचे बायर्स तो बैठे होंगे। बट गैप अप को देखते हुए, ठीक है ना, सेम ओपनिंग को देखते हुए, क्योंकि कल भी मार्केट में गैप अप हुआ था, तो गैप अप को देखते हुए क्या होगा, मार्केट ने 46,000 के नीचे मार्केट ने गैप अप दिया है, सॉरी हाँ है ना, तो 46,000 के नीचे मार्केट ने गैप अप दिया है। मार्केट को अगर देखिए कुछ अलग करना होता तो हो सकता था 46,000 के ऊपर मार्केट गैप अप दे सकता था, बट 46,000 के नीचे ही मार्केट ने गैप अप क्यों दिया, क्योंकि यहाँ पर मार्केट आज यहाँ पर इंट्राडे में फिर यहाँ पर हो सकता है सेलर्स को मार्केट ट्रैप करे, ठीक है ना, क्योंकि कल मार्केट ने क्या किया था, बायर्स को ट्रैप किया था, तो आज दोबारा से बायर्स को ट्रैप नहीं मार्केट करेगा, सेलर्स को जरूर ट्रैप करेगा मार्केट। हाँ, यहाँ पर जो बायर्स हैं, यहाँ पर जहाँ तक मुझे लगता है कि ज़्यादा बायर्स यहाँ पर नहीं आए होंगे, ठीक है ना, प्राइस एक्शन को देखते हुए क्यों नहीं आए होंगे, बिकॉज कल भी मार्केट में यहाँ पर बायर्स आए और मार्केट ने कम्प्लीटली उन बायर्स को यहाँ पर टारगेट किया हुआ था, ठीक है। तो कल मार्केट ने बायर्स को टारगेट किया, तो आज बायर्स की हिम्मत नहीं हुई, हुई होगी कि वो लोग यहाँ पर बैठ के और यहाँ पर आए, ठीक है ना। तो मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पर सेलर्स तो आए होंगे, बट बायर्स उतने नहीं है, मार्केट कम्प्लीटली बायर्स को टारगेट नहीं करेगा, ठीक है ना। तो 46,000 के आसपास से देखते हैं कि कैसा मार्केट यहाँ पर मोमेंटम दिखाता है, मार्केट कैसी यहाँ पर, ठीक है ना, फर्स्ट कैंडल कैसी बनाता है, तो उसके अकॉर्डिंग फिर हम बाइंग साइड का ट्रेड फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। ये सिर्फ मैं इस चार्ट को देखते हुए बता रहा हूँ, ठीक है, ज़रूरी नहीं कि मैं बाय ही करूँगा, मुझे जो प्राइस एक्शन दिखेगा, जैसा मोमेंटम दिखेगा, उस अकॉर्डिंग मैं बाय में भी जा सकता हूँ, सेल में भी जा सकता हूँ। जैसे कल के लाइव वीडियो में आपने देखा होगा कि यहाँ तक तो हम बाय के बारे में सोच रहे थे, बट उसके बाद मार्केट ने जो प्राइस एक्शन बनाया उसके अकॉर्डिंग फिर हम यहाँ पर पुट में बैठ गए, ठीक है। तो आ, हम यहाँ पर प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग काम करते हैं, लाइव मार्केट में जो बनता है उसके अकॉर्डिंग। तो अभी मार्केट ओपन होने का वेट करते हैं, और अगर आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लेना, ठीक है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। लर्निंग की चीज़ें पोस्ट करता रहता हूँ। यहाँ पर देखिए मैंने कल एक लेवल भी पोस्ट किया हुआ था ग्यारह बज के नौ मिनट पे कि पैंतालीस हज़ार सात सौ का एक ये एक रिवर्सल जोन है, और वहीं से मार्केट में थोड़ा सा पचास को नीचे आया, ठीक है, ट्रैप करने के लिए सेलर्स को, और उसके बाद मार्केट में यहीं से कंटिन्यू अपर साइड का मोमेंटम आता है, अगर आप देखेंगे पैंतालीस सात सौ के लेवल के आसपास से यहाँ से, ठीक है ना। तो इन्फॉर्मेटिव चीज़ें आपको ग्रुप में मिलती रहेंगी और जो भी अपडेट होता है वो मैं यहाँ पर डालता रहता हूँ। तो ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लेना। अभी मार्केट ओपन होने का वेट करते हैं, चार मिनट के बाद मार्केट ओपन हो जाए हो जाएगा, तो मार्केट ओपन होने का वेट करते हैं, उसके बाद फिर देखते हैं कि कैसा मोमेंटम आता है और कैसा हमें ट्रेड बनाना है। तो वेट करिए, बताता हूँ क्या होता है।
चलो तो मार्केट ओपन हो चुका है और मार्केट ओपन होते ही हमें यहाँ पर एक बाइंग साइड का मोमेंटम दिख रहा है और निफ्टी में सेलिंग साइड का मोमेंटम दिख रहा है। तो एग्जैक्टली कल की तरह ही मार्केट फर्स्ट कैंडल भी बना रहा है। देखिए छोटी छोटी बातें होती है जो आपको ध्यान में रखना होता है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये छोटी छोटी चीज़ें ही आपको मार्केट में एज दिलाती हैं कि आप कितना मार्केट को ध्यान से ऑब्जर्व करते हो और कितना पीछे के प्राइस एक्शन को आप ध्यान रखते हो, ठीक है। तो अब देखिए निफ्टी में अच्छी सेलिंग आई हुई है और निफ्टी में अच्छी सेलिंग दिखा के मार्केट ने क्या यहाँ पे प्रूव किया है, यही प्रूव किया है कि जो बायर्स यहाँ पर आए थे, थोड़े मोड़े बायर जो आए थे, इतने ज़्यादा बायर तो थे नहीं, लेकिन छोटे मोटे जितने भी बायर थे उनको सबको मार्केट ने यहाँ निकाल दिया, ठीक है ना। ऐसा मैं सोच रहा हूँ, ज़रूरी नहीं कि ऐसा हो रहा होगा मार्केट में, ठीक है ना। तो मैं अपनी सोच के अकॉर्डिंग आपको बता रहा हूँ, क्योंकि मैं अपनी सोच के अकॉर्डिंग ही काम करता हूँ। तो मेरी जितना मैं समझ पा रहा हूँ मार्केट को, निफ्टी ने ये सेलिंग का मोमेंटम दिखा के बायर को ज़रूर निकाल दिया होगा। और निफ्टी इतना सेलिंग इसलिए भी दिखा रहा है क्योंकि मार्केट ने प्रीवियस डे भी ऐसा सेलिंग दिखाया हुआ था। तो मार्केट यहाँ पे क्या कर रहा है, सेलर्स को थोड़ा लालच देने का भी ट्राई कर रहा है कि देखो आ जाओ, चलते हैं नीचे, बट ज़्यादा नीचे जा नहीं पाएगा आज। तो अभी वेट करते हैं, हम कॉल साइड में ही पोजीशन बनाएंगे, अभी तक तो ठीक चल रहा है सारा, तो वेट करते हैं, ठीक है ना। वेट करके पोजीशन बनाएंगे, थोड़ा वेट करिए। हेलो एवरीवन, तो देखिए यहाँ पर हम थोड़ा मार्केट को समझने का ट्राई करते हैं। यहाँ पर अभी क्या हो रहा है, देखिए कल के चार्ट को अगर आप देखेंगे तो कल जिसने मार्केट को यहाँ से गिराया हुआ था उसने क्या किया, मार्केट को यहाँ से गिराया, उसके बाद मार्केट ने उसका यहाँ पर उसके ऑपोजिट में ट्रेड करता हुआ यहाँ पर क्लोज कर दिया, यानी कि उसको प्रॉफिट भी दिखाया और अच्छा खासा उसको लॉस भी दिखा दिया मार्केट ने, यानी कि लॉस तो नहीं दिखाया, यानी उसके प्रॉफिट को मार्केट ने जरूर कम कर दिया होगा, ठीक है। अब प्रॉफिट को जरूर कम कर दिया, लेकिन अभी भी वो क्या कर रहा है, पोजीशन को अपनी लेके बैठा हुआ है। तो मार्केट ने ओपनिंग कहाँ दी, एग्जैक्टली वहीं ओपनिंग दी जहाँ पर उसका बाइंग, बाइंग का प्राइस था या फिर सेलिंग का प्राइस था। कोई अगर ऑप्शन सेलर होगा तो उसने यहाँ का ही सेलर, यहाँ पे सेलिंग की पोजीशन बनाई हुई, तो वहीं पर मार्केट ने ओपन दे दिया। तो अभी वो क्या करेगा, अभी वो कुछ नहीं करेगा, अभी वो मार्केट में पोजीशन लेके बैठा हुआ है, ना तो वो अपना प्रॉफिट बुक करेगा और ना ही उसका अभी स्टॉप लॉस सेट होने वाला है। तो अभी वो आराम से बैठा हुआ है, अभी वो देख रहा है कि मार्केट अभी जा कहाँ रहा है। जिस तरफ भी वो जाएगा, अगर अपर साइड मार्केट यहीं से भागना शुरू कर देगा तो वो क्या करेगा, उसकी पोजीशन में उसको खतरा नजर आएगा, ठीक है ना। तो वो अपना पोजीशन यहाँ पे निकालेगा, बट लेकिन मार्केट इतनी आसानी से और इतनी जल्दी उसको टारगेट नहीं करेगा जैसा मुझे लग रहा है। अगर करना होता तो मार्केट यहीं से भाग जाता डायरेक्टली, उसके स्टॉप लॉस मिल जाते। तो उसके स्टॉप लॉस अभी दूर है, ठीक है। अगर किसी ने यहाँ पर सेलिंग करी होगी तो उसके स्टॉप लॉस छियालीस दो सौ के आसपास होगा, ठीक है ना, यहाँ पर जो सेलर बैठा उसका स्टॉप लॉस छियालीस दो सौ के लेवल के आसपास होगा। तो मार्केट को उतनी दूर जाने के लिए थोड़ा क्या चाहिए, इंट्राडे में उसको स्टॉप लॉस चाहिए मार्केट को। तो इंट्राडे में स्टॉप लॉस को क्रिएट करने के लिए मार्केट यहाँ पर क्या करेगा, अभी थोड़ा सेलिंग में आएगा, ठीक है ना। जब इस क्लोजिंग प्राइस के ब्रेकडाउन कर देगा मार्केट, यहाँ कहीं जब ट्रेड करेगा, उसके बाद फिर मार्केट यहाँ पर दूसरा ऑपरेटर या फिर मार्केट जो भी है वो फिर यहाँ से अपना पैसा लगाना स्टार्ट करेगा। और फिर जो भी यहाँ पर इंट्राडे में यहाँ पर सेलर जो एक्टिवेट हुए हैं उनके स्टॉप लॉस के सहारे वो क्या करेगा, इस ये वाले सेलर को भी टारगेट करता हुआ और यहाँ तक जा सकता है। तो उतना लंबा चौड़ा तो हमारा टारगेट होगा नहीं, बट जितना भी हमारा यहाँ पर hundred point one fifty one twenty point के आसपास हमें देखने को मिलेंगे, हम पोजीशन से लेकर और अपनी एग्जिट हो जाएंगे। तो अभी वेट करते हैं, अभी तो ऐसा कुछ सीन हो नहीं रहा है, तो अभी वेट करते हैं अपने प्राइस एक्शन का, जैसा हमने सोचा हुआ है कि थोड़ा मार्केट इन लेवल्स का ब्रेकडाउन दे, उसके बाद हम कोई एंट्री बनाएंगे। तो अभी वैसा करने देते हैं मार्केट को, उसके बाद फिर हम पोजीशन बनाएंगे। तो जो मैंने आपको एक यहाँ पर कंडीशन बन रही है, जो मैंने आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया है कि अभी यहाँ पर क्या साइकोलॉजी चल रही है। तो अभी यहाँ पर ट्रेड बनाना आ, अभी बेवजह हम ट्रेप हो जाएंगे, ठीक है ना। कॉल साइड में तो डेफिनेटली ट्रेप हो जाएंगे और पुट साइड में भी यहाँ पर ट्रेप हो जाएंगे। तो अभी ये ऐसा जोन है कि यहाँ पर हम कोई भी एंट्री नहीं बना सकते, ठीक है। तो या तो मार्केट को ब्रेकआउट करने दीजिए या ब्रेकडाउन करने दीजिए, किसी एक पार्टी को ट्रैप होने दीजिए, उसके बाद हम फिर कोई एंट्री बनाएंगे। ये वाले जोन में आप खामखा ट्रैप हो जाएंगे, क्योंकि देखिए मार्केट के पास यहाँ से ऊपर जाने का भी है, ठीक है, आ, और यहाँ से नीचे जाने के भी हंड्रेड परसेंट चांस है, बिकॉज नीचे क्लोजिंग प्राइस है, यहाँ पर मार्केट ट्रेड कर रहा है, बायर्स एक्टिवेट हो रहे हैं, तो यहाँ पर हम कोई एंट्री नहीं बना सकते हैं। थोड़ा नीचे आने दीजिए, उसके बाद हम कोई एंट्री बनाएंगे, ठीक है। तो ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। तो अभी वेट करते हैं थोड़ा आराम से, जब इन लेवल्स का ब्रेकडाउन होगा तब जाके हम अपनी एंट्री बनाएंगे। तब आप बोलेंगे कि यार यहाँ पर बायर्स बैठे हुए हैं तो मार्केट और नीचे हो सकता है कि इनको टारगेट करने के लिए आ जाए, तो डेफिनेटली बैठे हुए हैं, वो उतने ज़्यादा बायर्स हैं नहीं नीचे, ठीक है ना, ज़्यादा मार्केट नीचे आ नहीं पाएगा। तो अभी वेट करते हैं, प्राइस एक्शन ठीक ठाक बना रहा है मार्केट, फिर अभी एंट्री बनाते हैं, उसके बाद फिर मैं आपको बताता हूँ क्या होता है। हेलो एवरीवन, तो देखिए मार्केट में यहाँ से अपसाइड का मोमेंटम आया हुआ है, जिस चीज़ की हम बात कर रहे थे मार्केट ने वैसा ही कुछ किया हुआ है, बट हम एंट्री अपनी नहीं बना पाए बिकॉज मार्केट में मार्केट ने अपसाइड का मोमेंटम कुछ ऐसी जगह से किया है कि जहाँ पर एंट्री बनाने का कोई सेंस था नहीं, ठीक है। बनाने को बनाया जा सकता था, बट मार्केट में देखिए एक वो होती पॉसिबिलिटी कि मार्केट आपके अगेंस्ट में भी मूव कर सकता है। तो मैक्सिमम हमारे मार्केट अगर जाना भी होता ऊपर तो थोड़ा मार्केट अगर हो सकता था नीचे क्लोजिंग प्राइस है तो सबको दिख रहा है क्लोजिंग प्राइस है, ठीक है ना, तो सब लोग यहाँ पे बाय का ट्राई कर रहे होंगे। फोर्टी सिक्स थाउजेंड का लेवल है तो सब लोग यहाँ पर बाय कर रहे होंगे। तो इसी चीज़ को देखते हुए हमने यहाँ पर बाय नहीं किया, हम थोड़ा वेट कर रहे थे कि थोड़ा मार्केट नीचे आ जाए, कम से कम इस लेवल का ब्रेकडाउन कर दे या फिर क्लोजिंग प्राइस का ब्रेकडाउन कर दे तो हम जाके एंट्री बनाएंगे। बट मार्केट ने यहाँ पर यहाँ पर पहले ही अपसाइड का मोमेंटम कर दिया, तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप देखेंगे तो मार्केट ने यहाँ पर प्रीमियम में आराम से हमें सिक्सटी सेवेंटी पॉइंट का टारगेट भी दिया हुआ है, बट एंट्री हमें नहीं मिल पाई, ठीक है, हमारे कंडीशन के अकॉर्डिंग, तो हमने एंट्री यहाँ पर अवॉइड की हुई है। तो अभी वेट करते हैं, दोबारा से कोई चांस मिलता है एंट्री का तो हम एंट्री बनाएंगे, ठीक है ना। तो वेट करते हैं अभी। अपसाइड का मोमेंटम तो ठीक ठाक यहाँ से आया हुआ है, अगर आप देखेंगे तो hundred points, one, one hundred and ten point के आसपास मार्केट ने मूव किए हुए हैं, बट वेट करते हैं। जैसी एंट्री हमें चाहिए थी वैसे मार्केट ने कंडीशन बनाई नहीं, तो हमने एंट्री को अवॉइड की हुई है, ठीक है। तो देखिए फोमो में एंट्री नहीं बनानी है आपकी कि चलो मार्केट यहाँ से भागा जा रहा है तो कहीं भी घुस जाओ। अब किसी ने यहाँ एंट्री बना ली होगी तो अभी अभी मार्केट उसका प्रॉफिट भी कम कर देगा और स्टॉप लॉस भी हिट कर देगा। तो वेट करते हैं, अभी वेट करके थोड़ा एंट्री बनाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, वेट करिए। हेलो एवरीवन, तो चलिए हम पोजीशन बना लेते हैं। अब कॉल साइड में हमने एंट्री बना ली है, ठीक है, 361 में हमने बाई किया है। तो अभी मैं आपको ट्रेड लेने का रीज़न एक्सप्लेन करता हूँ। इसी कैंडल पे हमने एंट्री बनाई है। पोजीशन में देखिए लॉस भी देखने को मिल सकता है, बट देख लेंगे, बड़ा ही सोच समझ के हमने एंट्री बनाई हुई है। तो वेट करिए, अभी पोजीशन में कुछ कॉस्ट टू कॉस्ट ही चल रहा है, बताता हूँ मैं ट्रेड लेने का रीज़न, ठीक है ना। तो 361, 938, तो इसी कैंडल पे हमने एंट्री बनाई हुई है। 361 में हमने बाई किया हुआ है, 361, ठीक है, यहाँ पे हमने बाई किया है। तो वेट करिए, अभी बताता हूँ मैं, पोजीशन में लॉस देखने को मिल सकता है। हेलो एवरीवन, तो देखिए हमने अभी कहीं यहाँ कहीं पोजीशन बनाई थी नौ बज के अड़तीस मिनट पर, ठीक है। तो अभी पोजीशन में अभी हमारी 100 200 के आसपास अभी लॉस चल रहा है। तो वेट करते हैं, अभी लॉस लिमिट के अंडर है, ठीक है। इस स्पाइक में हमने अभी 300 400 के आसपास भी लॉस देखा हुआ था, बट कोई दिक्कत नहीं है, आराम से वेट करते हैं, ठीक है। तो ऑर्डर थोड़ा एक मिनट पहले एग्जीक्यूट हो गया, ठीक है। मैं इस कैंडल के मतलब 46,000 के ब्रेकडाउन के बाद थोड़ा एंट्री बनाना चाह रहा था, बट यहीं पर वो एग्जीक्यूट हो गया। तो चलो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना, अभी भी कोई दिक्कत अभी है नहीं, आराम से अपसाइड का मोमेंटम आएगा। निफ्टी में यहाँ पर ब्रेकडाउन हो चुका है, यहाँ पर पहली कैंडल के लो का, तो आराम से वेट करते हैं, टारगेट या स्टॉप लॉस के साथ निकलेंगे, ठीक है। स्टॉप लॉस लेगा मार्केट तो हंसी खुशी स्टॉप लॉस दे देंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। हमें देखिए जितना एनालाइज करना था मार्केट को हमने कर लिया। एनालाइज करने के बाद हमारा काम होता है कि यहाँ पर आपको एंट्री बनाना और टारगेट और स्टॉप लॉस के अकॉर्डिंग आपको निकल जाना। ज़रूरी नहीं है कि आपने अब यहाँ पर कोई ट्रेड बनाया है तो वो ट्रेड सही ही होगा, और अगर सही नहीं होता है तो आप उसको ईगो पे ले लोगे कि यार मैं कैसे गलत हो सकता हूँ, तो ऐसा नहीं होता है। मार्केट में आपको सब कुछ एक्सेप्ट करना पड़ता है, ठीक है ना, ऐसे ही मार्केट में काम होता है। तो सारी चीज़ें देख के उसके बाद फिर हमने एंट्री बनाई है। उसके बावजूद अगर मार्केट नीचे चला जाता है, देखिए जाना तो नहीं चाहिए, बिकॉज मार्केट में क्या हो जाएगा, प्राइस एक्शन भी रिपीट होता हुआ दिख जाएगा हमें कि मार्केट ने कल भी ऐसे ही किया कि ब्रेकआउट दिया और ब्रेकआउट को फेलियर में कन्वर्ट कर दिया। आज भी मार्केट अगर कुछ ऐसा ही करेगा तो चार्ट भी डेफिनेटली रिपीट होगा। तो इसलिए भी हमने यहाँ पर कॉल साइड में एंट्री बनाई हुई है। और उसके अलावा तो मैंने आपको पूरा बायर और सेलर का साइकोलॉजी भी एक्सप्लेन किया हुआ था कि कैसे कैसे कौन कहाँ पर कैसे बैठा हुआ है और कैसे काम कर सकता है, तो उसके अकॉर्डिंग हमने यहाँ पर काम किया हुआ है। अब देखिए मार्केट को टारगेट देना नहीं देना वो मार्केट के हाथों में है, आपके हाथों में। फिर अगेन क्या है, अपनी पोजीशन को हैंडल करना, ठीक है। स्टॉप लॉस के नज़दीक आए तो स्टॉप लॉस को अपना वहाँ पर बुक करके और पोजीशन से एग्जिट हो जाना, टारगेट के पास आए तो टारगेट को बुक करके और यहाँ से एग्जिट हो जाना। तो अभी पोजीशन में बात करें तो अभी हमारा कुछ हंड्रेड रुपीज़ के आसपास अभी लॉस चल रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है। जब इन लेवल्स का दोबारा से जब मार्केट इन लेवल्स को निकालेगा, इस हाई को निकालेगा, तो अच्छा खासा प्रॉफिट हमें देखने को मिलेगा और टारगेट बढ़िया भी मिल सकता है, ठीक है। टू हंड्रेड छियालीस दो सौ के आसपास तक भी मार्केट जा सकता है, ठीक है ना, जब यहाँ का सेलर अपनी पोजीशन निकालना स्टार्ट करेगा तो, ठीक है ना। अभी देखिए सेलर्स यहाँ पर बैठे हुए हैं, मार्केट पिछले तीन दिनों से, पिछले तीन चार दिनों से सेम जगह से रेजिस्टेंस ले रहा है, तो यहाँ पर डेफिनेटली भर भर के यहाँ पर सेलर्स आए होंगे, ठीक है ना। तो ये जब सेलर्स अपनी पोजीशन काटेंगे तो अपसाइड का मोमेंटम डेफिनेटली आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। ये अपसाइड का मोमेंटम सिर्फ मार्केट ने क्या किया था, यहाँ पर थोड़े से आ, उनको डराने धमकाने के लिए, फिर ये वाला सेलिंग साइड का मोमेंटम उनके पोजीशन में थोड़ा थोड़ा बहुत एवरेज करवाने के लिए ऐसा कुछ किया हुआ है मार्केट ने, ठीक है। तो देखते हैं क्या होता है। अभी तो पोजीशन में अच्छा खासा लॉस चल रहा है, पोजीशन हमने वहीं बनाई है और फिर भी हमें अच्छा खासा लॉस हमें देखने को मिल रहा है 200 के आसपास। हेलो एवरीवन, तो देखिए मार्केट में अपसाइड का मोमेंटम आया हुआ है और मार्केट ने कैंडल भी अच्छी खासी बनाई हुई है, बट पोजीशन में हमारे उस हिसाब से कोई प्रॉफिट चल नहीं रहा है। अभी कॉस्ट टू कॉस्ट ही हम चल रहे हैं थोड़ा बहुत। अभी ये जब मार्केट ने कैंडल बनाई थी तो सेवेंटी एट्टी रुपीज़ के आसपास ज़रूर हमने प्रॉफिट देखा हुआ था, बट अभी कॉस्ट टू कॉस्ट भी ही चल रहा है, ठीक है। पोजीशन हमने इस कैंडल पे बनाई थी नौ बज के अड़तीस मिनट की कैंडल पर, और मार्केट हमारी बाइंग प्राइस से थोड़ा थर्टी पॉइंट ऊपर ही है, बट लॉस हमें अच्छा खासा चल रहा है, ठीक है। टू हंड्रेड के आसपास अब लॉस देखने लग गया, तो बड़ी ही समस्या वाली बात है। थ्री हंड्रेड के आसपास भी अभी लॉस चल रहा है पोजीशन में।
तो अभी वेट करते हैं, ठीक है ना, बिना टारगेट के तो हम नहीं जाएंगे, भले स्टॉप लॉस हम ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, बट एक बार पोजीशन बनाने के बाद आपको अपने एनालिसिस पे बिलीव करना है और उसको टारगेट या स्टॉप लॉस के लिए होल्ड करना है, ठीक है। तो अभी वेट करते हैं। मेरा एनालिसिस कहता है कि मार्केट को ऊपर जाना चाहिए, नहीं जाता है मार्केट ऊपर तो हम चुपचाप स्टॉप लॉस लेके और अपना निकल जाएंगे, ठीक है। ऐसा नहीं सोचना है कि मैं गलत हो ही नहीं सकता हूँ या फिर मार्केट को तो ऊपर ही जाना चाहिए, मार्केट नीचे क्यों जा रहा है या क्यों जा रहा है। मार्केट देखिए कुछ भी कर सकता है, मार्केट सुप्रीम है। अगर आप इस सोच के साथ मार्केट में काम करेंगे तो आप अच्छा काम कर सकते हैं, साइकोलॉजी आपकी ठीक ठाक रहेगी, अच्छा आप साइकोलॉजी को लॉन्ग टर्म के लिए बिल्ड कर सकते हो। देखिए एक दिन का काम नहीं है trading की, चलो आज आपने प्रॉफिट बना लिया, लॉस बना लिया, तो आपने अपने प्रॉफिट बना के ईगो को सेटिस्फाई कर लिया कि देखो आज मेरा व्यू सही हो गया, मैं मार्केट में सही हो गया, मार्केट गलत हो गया। ऐसा नहीं करना है, लॉन्ग टर्म में आपको यहाँ पे टिकना है। तो रोज़ मार्केट में मार्केट जो भी कर रहा है उसको अप्रिशिएट कीजिए, ठीक है, एक्सेप्ट कीजिए और उसके अकॉर्डिंग आप अपना काम करिए। तो अभी वेट करते हैं, हम तो हमारे टारगेट के साथ ही निकलेंगे और ब्रेकआउट जब इसका मिलेगा तो टारगेट हमें देखने को मिल जाएगा। और अगर मार्केट देखिए इसका ब्रेकआउट करता है तो आपको फिर फोर्टी सिक्स टू हंड्रेड का लेवल भी आसानी से मार्केट में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो देखते हैं अगर इसके ब्रेकआउट के साथ हमें टारगेट मिल जाता है तो बढ़िया बात है, अदरवाइज़ थोड़ा और वेट करके थोड़ा और मोमेंटम कैप्चर करने का हम ट्राई करेंगे, बट पहले मार्केट को ऊपर आने दीजिए, ठीक है ना। तो अभी जिग जग जिग जग कर रहा है मार्केट, ऊपर जाता है नीचे आता है ऊपर जाता है, तो अब नीचे नहीं आना चाहिए, ऊपर ही जाना चाहिए, ठीक है। तो अभी वेट करते हैं। पोजीशन की बात करें तो अभी वन हंड्रेड टू हंड्रेड के आसपास लॉस चल रहा है। अगर आप देखेंगे तो बाइंग प्राइस से हमारी ऊपर ही है मार्केट, ठीक है। इस कैंडल पे हमने एंट्री बनाई थी नौ बज के अड़तीस मिनट की कैंडल पर, और उससे ऊपर ही ट्रेड कर रहा है मार्केट, बट पोजीशन में हमारी लॉस चल रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन बाइंग में यही दिक्कत होती है, बट ऐसा नहीं है कि ऑप्शन बाइंग हमेशा ख़राब ही होता है। जिस दिन मार्केट को प्रॉफिट देना होता है, जिस दिन मोमेंटम आता है, तो उस दिन फिर, फिर वहाँ पर ऑप्शन बाइंग से कुछ अच्छा भी नहीं, ठीक है ना। तो अच्छे रिटर्न भी बनते हैं, लेकिन ये सब होता रहता है। तो वेट करते हैं अभी पोजीशन में अभी हमारी कुछ कॉस्ट टू कॉस्ट चल रहा है। ट्रेड लेने का रीज़न तो आपको सारा एक्सप्लेन हो गया होगा, ठीक है ना, बढ़िया से मैंने एक्सप्लेन भी किया हुआ था सब कुछ। तो अभी वेट करते हैं। कैंडल मार्केट अच्छी बना रहा है बट प्रॉफिट हमारा कुछ वैसा चल नहीं रहा है। तो ऐसा एक दिन पहले भी हुआ था, ठीक है ना। तो अगर प्रीमियम ऐसा बिहेव करें तो जहाँ तक मुझे लगता है कि ये भी एक इंडिकेशन होता है कि मार्केट आपके डायरेक्शन में काम नहीं करना चाहता या कुछ ऐसा, तो उसके अकॉर्डिंग भी हम देख लेंगे कि पोजीशन हमें काटनी है, दूसरी पोजीशन में दूसरे उसमें आपको बैठना है या नहीं बैठना है, ठीक है ना। बट वेट करते हैं, अभी तो वेट करते हैं। पोजीशन में अभी कुछ थर्टी रुपीज़ के आसपास अब जाके प्रॉफिट दिखना चालू हुआ है।
हेलो एवरीवन, तो देखिए अभी मार्केट में एक अच्छी कैंडल बनना स्टार्ट हो गई है और क्या बात है, बढ़िया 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 मोमेंटम आया हुआ, वाह मज़ा आ गया, क्या बात है, क्या बात है। तो बढ़िया चलने देते हैं। अभी स्पाइक में मार्केट ने वन थाउजेंड का प्रॉफिट भी दिखाया हुआ था, बट स्पाइक था वो, तो स्पाइक में हम बुकिंग नहीं कर पाए, बट अब ज़रूर हम बुकिंग कर लेंगे। मार्केट में मोमेंटम अच्छा आया हुआ है तो आराम से बढ़िया प्रॉफिट के साथ हम अभी इसको एग्जिट करेंगे। थोड़ा सा वेट करते हैं, ठीक है। तो अच्छा खासा प्रॉफिट भी मार्केट यहाँ पर बना सकता है हमारा। वन थाउजेंड प्लस हमें दिखे तो हम एग्जिट करेंगे, डरने घबराने की कोई ज़रूरत अभी है नहीं, ठीक है। जैसा मैंने बोला था कि मार्केट जब इस लेवल का ब्रेकआउट करेगा तो बढ़िया हमें टारगेट भी देखने को मिल जाएगा और हो सकता है कि मार्केट अच्छा खासा भी अपसाइड का मोमेंटम करे। तो देखिए मार्केट ने स्पाइक में प्रॉफिट तो अच्छा दिखाया, बट वही स्पाइक रेड कैंडल में भी कन्वर्ट हो गया और प्रॉफिट हमारा बहुत ज़्यादा कम हो गया। तो अगर आप देखेंगे तो स्पाइक में करीब करीब मार्केट ने सेवेंटी, सेवेंटी टू, सेवेंटी फोर पॉइंट के आसपास दिखाए हुए हैं। बट देखिए स्पाइक में दिखाना और बुकिंग करना दो अलग बातें होती हैं, तो दिखाने से कोई मतलब नहीं होता, हम बुकिंग कर पाए या नहीं कर पाए मैटर वो करता है। तो इतना जल्दी तो कोई बुकिंग कर भी नहीं पाता है, देखते रह गए हम और मार्केट ने प्रॉफिट कम कर दिया। तो वेट करते हैं, देखिए मार्केट वोलेटाइल है, इसमें कोई बात है नहीं। तो ये देखिए मार्केट ने पूरा हमारा प्रॉफिट भी कम कर दिया है, माइनस में भी आ गए। तो ये बड़ी समस्या वाली बात है, अब क्या कर सकते हैं। देखिए अब टारगेट मार्केट ने दिखाया, लेकिन फिर मार्केट ने पूरा प्रॉफिट कम करके और फिर लॉस में भी हमें पोजीशन दिखा दिया है। तो वेट करते हैं, ठीक है ना। अब ऐसे यहाँ से निकलना भी कोई सेंस वाली बात है नहीं, क्या मतलब आ रहा है, तो वेट ही कर लेते हैं थोड़ा, दोबारा जब मार्केट का ब्रेकआउट करने जाएगा तो फिर टारगेट के साथ ही निकलेंगे, ठीक है। तो देखिए दो, दो स्पाइक में मार्केट ने, एक ही स्पाइक में, दो स्पाइक में मार्केट ने टारगेट दे दिया था और फिर वो दो कैंडल में मार्केट ने पूरा प्रॉफिट भी कम कर दिया और लॉस में भी हमें दिखा दिया। तो ये डाउन साइड का मोमेंटम देखिए आना ज़रूरी था, इसमें कोई दिक्कत है नहीं। जैसा मैंने बोला कि मार्केट का काम होता है रेड कैंडल और ग्रीन कैंडल बनाना, तो मार्केट का जो काम है मार्केट को करने दीजिए, आपका जो काम है आप उस पर ध्यान दीजिए। तो हमारा काम क्या है, सिंपली अपने प्रॉफिट और लॉस को, रिस्क को मैनेज करना। लॉस के पास आए तो पोजीशन को काटना, प्रॉफिट के पास आए तो अपने प्रॉफिट को बुक करना और एग्जिट हो जाना। तो इतना बढ़िया कैंडल बना के मार्केट ने अपसाइड का मोमेंटम किया है, तो रैंडम बायर्स जो आए होंगे यहाँ पर ब्रेकआउट के बाद उनको मार्केट ने दो कैंडल में निकाल दिया। तो वेट करते हैं अभी पोजीशन में अभी हमारे लॉस चल रहा है 100 के आसपास। हेलो एवरीवन, तो देखिए अभी मार्केट में सेलिंग का मोमेंटम भी अच्छा खासा हुआ है और मार्केट ने छियालीस दो सौ से एग्जैक्टली मार्केट ने रिजेक्शन जो शो किया है और पोजीशन के लिए हमारी बहुत ही ख़राब बात है, ठीक है। टारगेट हमने पूरा देखा, उसके बाद मार्केट अभी हमें अच्छा खासा लॉस भी दिखा रहा है, 500 600 के आसपास अभी हमारा लॉस चल रहा है। तो देखिए अब मार्केट हो सकता है टारगेट देने में टाइम लगा दे। अब देखिए जितनी जैसे सेलिंग मार्केट ने दिखाई है, मुझे नहीं लगता है कि इतनी जल्दी मार्केट इसको कवर भी कर लेगा, ठीक है। तो हमें हमारे लॉस के साथ भी निकलना पड़ सकता है, तो वेट करते हैं। अभी अच्छा खासा लॉस चल रहा है तो अब निकालने का समय भी अभी हमारा आ गया है, ठीक है। तो चलिए निकालते हैं पोजीशन। तो चलिए हमने पोजीशन को अपनी बुक कर लिया। सेवन हंड्रेड एंड सिक्सटी टू रुपीज़ के आसपास आज का हमारा लॉस रहने वाला है। देखिए करना तो ऐसा नहीं चाहिए, बट अब कर दिया मार्केट ने तो अब क्या कर सकते हैं, ठीक है। मार्केट ने टारगेट दिखाया बट बुकिंग का मौका हमें मिला नहीं, तो बुकिंग का मौका नहीं मिला तो फिर हम कोस्ट टू कोस्ट और फिर विदाउट टारगेट या छोटे मोटे स्टॉप लॉस के साथ जाने का कोई सेंस बनता नहीं है, या तो पूरा टारगेट या पूरा स्टॉप लॉस। तो यहाँ कहीं मार्केट ने हमें अच्छा खासा प्रॉफिट भी दिखाया था। देखिए इस स्पाइक में 73 पॉइंट के आसपास, 1000 के आसपास हमें प्रॉफिट आराम से 1000 प्लस ही देखने को मिला था। बट फिर मार्केट ने यहीं से कंटिन्यू छियालीस दो सौ से रेजिस्टेंस, यहाँ से अच्छा रिजेक्शन आया और मार्केट में यहाँ पर हमने अपने स्टॉप लॉस के साथ हम मार्केट से निकल गए, ठीक है। तो कोई दिक्कत वाली बात इसमें है नहीं। आ, हमने बढ़िया डिसिप्लिन के साथ अपना काम किया, टारगेट और स्टॉप लॉस के साथ हम निकले। 361 में हमने बाई किया था, 310 में हमने इसको सेल कर दिया। नौ बज के अड़तीस मिनट पोजीशन बनाई थी, दस बज के दस मिनट पर हमने इसको सेल कर दिया। अब देखिए मार्केट में सेल ऑफ आया हुआ है, अब भले मार्केट ऊपर चला जाए उससे हमें कोई मतलब नहीं है। हमने यहाँ पर अपना काम किया। अगर आप देखेंगे तो नौ बज के अड़तीस मिनट कहाँ पर है कैंडल, ये वाली नौ बज के अड़तीस मिनट बढ़िया मार्केट ने हमें वन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स पॉइंट के आसपास दिए हुए हैं, ठीक है ना। तो चार्ट में हमने वन सेवेंटी पॉइंट के आसपास के कैप्चर किए हुए हैं और प्रीमियम में भी सेवेंटी थ्री सेवेंटी पॉइंट के आसपास मार्केट ने टारगेट दिखाया हुआ था, बट एक ही कैंडल में मार्केट ने उसको कम भी कर दिया, ठीक है ना। ये सस्टेन नहीं करा, अगर ये कैंडल थोड़ी सस्टेन करता, ये थोड़ा इसमें ग्रीन में क्लोज करता सेवेंटी पॉइंट के आसपास या फिर सिक्सटी सिक्सटी फाइव पॉइंट के आसपास भी अगर यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल क्लोज कर देता तो हम उसको बुकिंग कर पाते, ठीक है ना। तो बट ऐसा हुआ नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, हम अपने रिस्क रिवॉर्ड के अकॉर्डिंग यहाँ से एग्जिट हो गए। सेवन हंड्रेड सिक्सटी टू रुपीज़ के आसपास आज का हमारा लॉस रहने वाला है। आई होप आपको ट्रेड लेने का रीज़न समझ में आ गया होगा, ट्रेड हमने क्यों बनाया हुआ था और क्या हमारी साइकोलॉजी रही थी यहाँ पर, तो उसके अकॉर्डिंग हमने काम किया। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलता हूँ मैं, अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लेना। मिलता हूँ मैं आपसे नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड गुड बाय।